Hey guys, my name is Anuradha. Welcome to our channel GK Guidance and Knowledge. Happy morning to all of you. आज हम डिस्कस करने वाले हैं india के ऊपर क्या क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे जो Taliban है उसके डोमिनेंस के। तो चलिए देख लेते हैं। रिसेंट जो डोमिनेंस है Taliban का Afghanistan के ऊपर, उसका india के इंटरेस्ट के ऊपर क्या इंटरेस्ट पड़, क्या अफेक्ट पड़ेगा, हमें ये बताना है, क्या इम्पैक्ट होगा, इसको हमें क्रिटिकली एनालाइज करना है। इट मीन्स हमें बताना है इन दोनों के इशू के बारे में। फिर हम बताएंगे Afghanistan इंट्रोडक्शन में हम Afghanistan और india के रिलेशंस के बारे में बताएंगे। उसके बाद में कॉन्सिक्वेंसेज के साथ साथ हम डिस्कस करेंगे कि हमें क्या क्या इंटरेस्ट होंगे, हमारे इंटरेस्ट के ऊपर क्या क्या असर पड़ेगा और कंक्लूजन क्या ले सकते हैं हम ये भी बताएंगे, मैसेज क्या ले सकते हैं ये भी डिस्कस करेंगे। <coughs> इस क्वेश्चन का सिग्निफिकेंस क्या है, ये GS Paper-2 के अंदर पूछा जा सकता है। India and its neighbours, India and its neighbourhood के बारे में, ग्रुपिंग एंड एग्रीमेंट्स जिसके अंदर india इन्वॉल्व है या फिर india की इंटरेस्ट को ये अफेक्ट करता है उसके बारे में देख लेते हैं हम। यहाँ पे आप मैप को भी ड्रॉ कर सकते हैं। ये india, Afghanistan और ऊपर ये जो पाक ऑक्यूपाइड एरिया है इसके अंदर हमारा जो कंट्री का कुछ पोर्शन है वो टच करता है Afghanistan को। सो हम मानते हैं कि जो Afghanistan है वो हमारे देश को टच करता है। तो कहीं पे भी आपको लिखा है कि Afghanistan की बाउंड्री हमसे टच होती है या नहीं होती है, तो हमें हाँ में आंसर देना है। तो आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं और चाबहार पोर्ट को भी दिखा सकते हैं जो डेवलप किया जा रहा है india के द्वारा ईरान के अंदर Afghanistan से कनेक्टिविटी करने के लिए। फिर हम इंट्रोडक्शन में क्या बोलेंगे, india एंड Afghanistan दोनों के गुड हिस्टोरिकल और कल्चरल रिलेशंस हैं और दोनों एक दूसरे के साथ बाउंड्री भी शेयर करते हैं। Afghanistan है वो सफरिंग जो वो सफ़र कर रहा है पॉलिटिकल टर्मोइल पिछले पिछले बीस सालों से, क्योंकि वहाँ पे टाइम जो Taliban है उसका डोमिनेंस देखने को मिल रहा है। Taliban एक टेररिस्ट ग्रुप है जो कि टेरर फैला रहा है पूरे Afghanistan के अंदर और नेबरिंग कंट्रीज़ के अंदर भी। डोमिनेंस के बारे में देख लेते हैं हम Taliban का कैसे है। Taliban है उसने अपनी प्रेजेंस को बनाए रखा हुआ है पिछले बीस सालों से और ये ब्रूटिकल ब्रूटली किल कर रहा है, मतलब कि लोगों को बहुत बुरी तरह से मार रहा है। इसके एस्टिमेट एस्टिमेट लगाया गया है इंटरनेशनल ह्यूमन राइट ग्रुप के द्वारा, उसके अंदर बताया गया है कि पिछले बीस साल में 47,600 सिविलियंस वो मारे जा चुके हैं। मेन एम क्या है Taliban का कि वो रूल करना चाहता है Afghanistan के ऊपर। विड्रॉल है USA के ट्रुप्स का, उसके बाद में Taliban ने 195 जो स्टेट डिस्ट्रिक्ट हैं उनके ऊपर कब्जा किया हुआ है और जो टोटल डिस्ट्रिक्ट है वो 407 है और इनके ऊपर भी कभी भी डिस्ट्रिक्ट, इन डिस्ट्रिक्ट के ऊपर भी कभी भी कब्जा कर सकता है। फिर कोई कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे इसके, वहाँ पे कोई डेमोक्रेसी नहीं बचेगी, इंक्रीज है टेरर अटैक्स का वो भी बढ़ जाएगा और सिविलियंस की डेथ भी बढ़ेगी। कोई भी राइट नहीं मिलेगा वुमेंस को, क्योंकि ऐसा पहला पहली बार नहीं हो रहा है कि Taliban वहाँ पे रूल कर रहा है, इसने पहले भी रूल किया है और उसकी कट्टरपंथ ये इतनी ज़्यादा है कि वुमेंस को कुछ भी करने की आज़ादी नहीं मिलती है। फिर पीस एंड ट्रैंक्विलिटी की भी कमी देखने को मिलेगी नेशन के अंदर, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आएगी Afghanistan के अंदर। फिर इम्पैक्ट क्या होंगे india के india के इंटरेस्ट के अंदर, ये हम देख लेते हैं। इंटरनल और बॉर्डर सिक्योरिटी दोनों ही हमारे लिए मेजर कंसर्न्स हैं, ये हमारे लिए मेजर कंसर्न्स हैं क्योंकि स्पेशली जब बात आएगी जम्मू एंड कश्मीर की, बिकॉज पाकिस्तान का है वो जो Taliban के ऊपर काफ़ी मजबूत पकड़ है, ये कभी भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं हमारे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर Taliban के साथ मिलकर। इंडियन कंपनीज हैं, उनके अंदर एबिलिटी है कि वो टैप कर सकती हैं कि Afghanistan मिनरल रिसोर्सेज को, और उसके अंदर उन्होंने एस्टिमेट लगाया है कि वन ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है और इंटरेस्ट लिया जा सकता है। इन्वेस्टमेंट है वो उसके बारे में देख लेते हैं। india ने इन्वेस्ट किए हैं तीन थ्री बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा Afghanistan के अंदर वेरियस प्रोजेक्ट्स के अंदर, जैसे कि Afghanistan के अंदर इन्होंने पार्ले-, india ने पार्लियामेंट बनाई है, सलमा डैम को बनाया है, ये हाइड्रल प्रोजेक्ट है उसको बनाया है, हाईवे प्रोजेक्ट्स को भी बनाया है और डेवलप किए हैं, जैसे कि, अ, स्कूल है, हॉस्पिटल है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनके ऊपर भी काम किया है। ट्रेड है दोनों कंट्रीज़ के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा होता था पहले, लेकिन जब से Taliban का डोमिनेंस हुआ है इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है। india है वो चाहता है कनेक्टिविटी सेंट्रल एशिया के अंदर, ताकि Afghanistan किसके थ्रू, Afghanistan में ईरान के थ्रू जाना चाहता है, चाबहार पोर्ट के थ्रू। फिर वे फॉरवर्ड क्या दे सकते हैं हमें, india को, india का नीड है कि वो Taliban के साथ में बैक चैनल से एंगेज करे, बात करें। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन को भी पिक्चर में आने की ज़रूरत है। india है उसको एक्ट करना चाहिए ब्रिज के रूप में, एक बांध की तरह काम करना चाहिए Afghanistan गवर्नमेंट और Taliban के बीच में, ताकि कोई भी और सिविल वॉर नहीं देखने को मिले। हमें कोऑपरेशन की ज़रूरत है लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ में, जैसे कि रशिया है, यूनाइटेड अरब अमीरात है, ताकि रिस्टोर किया जा सके पीस बिना उनके इंटरनल अफेयर्स के अंदर इंटरफेयर किए। कंक्लूजन में क्या देख सकते हैं, इन सभी सिचुएशन को एनालाइज करने के बाद में हम कह सकते हैं कि india है वो बाउंड्री शेयर करता है Afghanistan के साथ में, इसलिए हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि हम वहाँ पे प्रॉब्लम है उनको सॉल्व करें और पीस, स्टेबिलिटी और हार्मनी लेकर आएँ इस रीजन के अंदर। तो आपका इसके बारे में क्या मानना है और आप इसके अंदर क्या क्या ऐड करना चाहेंगे वो आप comment section के अंदर बता सकते हैं। So this it for today. Thank you for listening. Don't forget to like and subscribe. Also provide your suggestions to improve. जय हिंद, जय भारत।